हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Massiveskill Mechanical में स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को NMDC का मॉडल पेपर का top thirty, thirty most important fluid mechanics और hydraulic Machine के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन उसके आंसर डिस्कस करूंगा, ठीक है। ये हमारा Part 43 है, ठीक है। इससे पहले हम NMDC के मॉडल पेपर का टोटल 42 वीडियोस ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने उन सभी मॉडल पेपर को नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, ठीक है। और मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप प्लीज़ अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप उसके लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ आपको टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने का जो लिंक है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आपको पूरा क्वेश्चन आपको क्या करना है, पूरे के पूरे 30 क्वेश्चन आपको एंड तक देखना है, ठीक है। एंड तक इसलिए देखना है ताकि आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है मिस ना हो, ठीक है। मैंने क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा सेलेक्टेड लिए हैं जो कि एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है कि double overhung Pelton wheel has two jet, two runner, four jet, four runner. यानी कि जो डबल ओवरहंग पेल्टन व्हील होता है उसमें क्या होता है, तो उसमें जो है वो क्या होता है, ये देखिए आप देख के समझ जाएंगे। इसमें होता है टू रनर, ठीक है। एक रनर ये है और एक रनर ये है, ठीक है, इसलिए इसको टू रनर बोलते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 2 है हमारे पास में कि which of the following hydraulic unit is use for transmitting increased और decrease torque to the driven shaft, hydraulic ram, hydraulic intensifier, hydraulic torque converter या हाइड्रोलिक एक्यूमुलेटर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि कौन से हाइड्रोलिक यूनिट है जो कि यूज फॉर ट्रांसमिटिंग टॉर्क, ठीक है। तो टॉर्क की बात हो रही है तो आप सीधी सी बात है ऑप्शन नंबर सी आप मार सकते हैं, क्योंकि हाइड्रोलिक टॉर्क कन्वर्टर जो है वो उसको इंक्रीज या डिक्रीज करता है, ठीक है। अब ये हाइड्रोलिक टॉर्क कन्वर्टर कैसे काम करता है, एक ड्रिवन शाफ्ट होता है, एक ड्राइव शाफ्ट होता है, और ड्राइव शाफ्ट के थ्रू ड्रिवन शाफ्ट पे टॉर्क जो है वो ट्रांसफर किया जाता है। तो उसी के थ्रू जो ड्रिवन शाफ्ट है उससे डिसाइड होता है कि टॉर्क किधर की ओर ट्रांसफर करना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 कि if the ratio of all the corresponding linear dimension, ठीक है, line linear dimension are equal then the model and the prototype are said to have geometrical similarity, kinematic similarity, dynamic similarity या नन ऑफ this. तो लीनियर डायमेंशन बोल रहा है मतलब क्या है, वो जियोमेट्रिकल सिमेट्री है, ठीक है। अगर काइनेमेटिक कब रहेगा, जब वो रहेगा वेलोसिटी में, ठीक है। जब वेलोसिटी के केस में रहेगा तो जो है वो लीनियर रहेगा, काइनेमेटिक रहेगा, ठीक है। और डायनेमिक जो रहेगा वो भी आपका वेलोसिटी के केस में ही आता है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 है कि the undershot water wheel are those, क्या बोल रहा है कि अंडर शॉट वाटर व्हील कौन सा वाटर व्हील होता है जिसमें wheel run entirely by the weight of water, wheel run entirely by the impulse of water, या the wheel run partially by the weight of water and partially by the impulse of water. तो जो एक दो टाइप का वाटर व्हील होता है, ठीक है। पहले आप ये समझिए, पहला होता है आपका ये है आपका अंडर शॉट, ठीक है, और ये है आपका ओवर शॉट, ठीक है। तो अंडर शॉट जो क्या होता है वो आपका पानी के अंदर होता है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे देख के समझ जाएंगे आप डायग्राम को। तो अंडर शॉट पानी के अंदर होता है, इसलिए किसकी वजह से होता है, ये होता है आपका इम्पल्स की वजह से, ठीक है, अंडर शॉट।
अगर ओवरशॉट की बात करें तो ओवरशॉट में जो है ना ऊपर से नोजल के थ्रू वाटर व्हील पे मारते हैं, तो उससे क्या होता है, वेट बढ़ जाता है इसका। तो ये जो होता है वो आपका वेट की वजह से होता है, ठीक है। तो अभी क्वेश्चन ऑप्शन को देखते हैं हम, क्या है हमारा ऑप्शन कि अंडरशॉट वाटर व्हील की बात कर रहे हैं, तो मैंने आपको बताया था अंडरशॉट जो पानी के नीचे रहता है मतलब वो इम्पल्स ऑफ वाटर है, ठीक है। अगर यहाँ पे ओवरशॉट रहता तो जो आपका correct answer option number A हो जाता, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए कि which of the following pump is suitable for a small discharge and high head. मतलब इसमें से कौन से पंप की मदद से हम बहुत ही छोटा सा क्वांटिटी, मतलब सिर्फ टेन मीटर क्यूब या ट्वेंटी मीटर क्यूब पानी को हाई हेड मतलब फोर हंड्रेड मीटर हाइट तक हम लेके जा सकते हैं, ठीक है। तो आपके पास चार ऑप्शन है, centrifugal pump, axial flow pump, mixed flow pump या रिसिप्रोकेटिंग पंप। तो इसके लिए सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि जो स्मॉल डिस्चार्ज हाई हेड की जगह अगर उल्टा हो जाए कि high discharge and low head, तो उस केस में आप सेंट्रीफ्यूगल पंप मारेंगे, ठीक है, सेंट्रीफ्यूगल पंप। बट इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है वो आप डायग्राम देख के समझ गए होंगे, वो है आपका सेंट्रीफ्यूगल पंप, ठीक है। सेंट्रीफ्यूगल पंप कैसे काम करता है, इसमें एयर वेजल भी लगा रहता है ताकि जो है कंटिन्यूस फ्लो रहता रहे, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं हम। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स कि in an outward flow reaction turbine, क्या बोल रहा है कि outward flow reaction turbine the water flow parallel to the axis of the wheel या the water enter at the centre of the wheel and then follow toward the outer periphery, the water enter the wheel at the outer periphery and then flow toward the centre of the wheel, या the flow of water is partially radially and partially axial. अभी आप डायग्राम देखेंगे तो आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाएगा क्या है, क्या बोल रहा है क्वेश्चन क्या था हमारा कि आउटवर्ड फ्लो, ठीक है, आउटवर्ड मतलब बाहर की तरफ, ठीक है, आउटवर्ड। अगर इनवर्ड बोलना से मतलब ये जो दिख रहा है आपको यहाँ पे जो डायग्राम है ये है आपका इनवर्ड फ्लो का, ठीक है। इनवर्ड फ्लो में क्या होता है कि बाहर से पानी आता है और ये टुवर्ड सेंटर की तरफ जाता है, ठीक है, इसका डायरेक्शन कुछ इस तरह है, तो ये जो है इनवर्ड हो गया। सेम इसका डायरेक्शन उल्टा कर देंगे, मतलब अगर ये सेंटर से निकल रहा है और कुछ इस तरह बाहर की तरफ जा रहा है तो इस केस में ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा आपका आउटवर्ड फ्लो रिएक्शन टर्बाइन। तो इसका करेक्ट आंसर देखते हैं, इन एंड आउटवर्ड मतलब बाहर की तरफ, तो water enter at the centre of the wheel and then flow toward the outer periphery, मतलब बाहर की तरफ अगर फ्लो निकल रहा है, मतलब option number B is a correct answer. अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है कि in hydraulic press is a device use to store pressure energy which may be supplied to machine later on it, या to increase the intensity of pressure of water by means of energy available from a large quantity of water at low pressure, to lift large load by the application of a comparatively much smaller force, या ऑल ऑफ the above. तो हाइड्रोलिक प्रेस सबसे पहले तो एक बेसिक चीज़ है जो आपको पता होना चाहिए, हाइड्रोलिक प्रेस जो है वो आपका किस पे काम करता है, वो आपका पास्कल लॉ पे काम करता है। हाइड्रोलिक प्रेस कैसा दिखता है, तो ये जो है इंडस्ट्रियल हाइड्रोलिक प्रेस है जो कि कुछ इस तरह दिखता है, ठीक है। अभी अभी क्वेश्चन पे आते हैं, तो इसमें जो, जो ऑप्शन नंबर बी था, ये जो इंक्रीज इंटेंसिटी, ये जो रहता है आपका हाइड्रोलिक इंटेंसीफायर के लिए, पर अगर हाइड्रोलिक प्रेस की बात करें तो ये रहेगा option number C, to lift large load by application of a comparatively much smaller force, यानी कि थोड़े से फोर्स से बहुत ही ज़्यादा लार्ज लोड को अगर उठा सकते हैं तो वो हाइड्रोलिक प्रेस का प्रिंसिपल है। अगर आपने पास्कल लॉ पढ़ा होगा तो इसमें देखा होगा आपने कुछ इस तरह डायग्राम इसका पास्कल लॉ का, ठीक है। अब थोड़ा देर रुकिए, मैं आपको समझा के बता देता हूँ। इसमें क्या है, यहाँ पे छोटा सा पिस्टन डालते हैं, ठीक है, और यहाँ पे पूरा पानी भरा हुआ है, और यहाँ पे जो है ना आपका पूरा बड़ा सा वेट रहता है, है ना, ये ये वेट है, और ये जो है पानी जैसे ही इसको प्रेशर से इन करते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा प्रेशर लगा के इन करते हैं, तो ये हाइड्रोलिक आपका जो ऑयल है या पानी है, इसकी वजह से ये जो वेट को है जो ऊपर की ओर उठा देता है। मतलब यहाँ पे बहुत ही कम फोर्स लग रहा है, पर जो वेट है वो काफ़ी ज़्यादा वेट होने के बाद भी वो वेट को with the help of hydraulic oil या with the help of water ये इसको ऊपर की ओर उठा देता है। तो यही हाइड्रोलिक प्रेस का भी प्रिंसिपल है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट काफ़ी ज़्यादा सिंपल है कि the flow ratio in case of Francis turbine, यानी कि फ्रांसिस टर्बाइन में जो फ्लो रेशियो होता है वो कितना होता है। तो इस क्वेश्चन को लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सीधा सीधा आप क्या करो, इस क्वेश्चन को रट दो, ठीक है, और कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि इसको इस तरह के क्वेश्चन जो है आपको वैल्यू याद ही होना चाहिए, इसको समझने के लिए कुछ भी नहीं है। Point one five to point three, point four to point five, point six to point nine या वन टू वन पॉइंट फाइव। तो फ्लो रेशियो जो रहता है फ्रांसिस टर्बाइन का वो क्या रहता है, वो रहता है आपका zero point one five to zero point three, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि which of the following turbine is preferred for a specific speed of sixty to three hundred R P M, ठीक है। क्वेश्चन को ध्यान से समझिए कि ऐसा कौन सा टर्बाइन है जिसकी स्पेसिफिक स्पीड जो है सिक्सटी से लेके थ्री हंड्रेड आरपीएम के बीच में है। Pelton wheel, Francis turbine, Kaplan turbine या नन ऑफ दिस। अगर कभी भी स्पीड जो है ना, स्पीड हो या हेड हो, अगर उसकी दो वैल्यू दी हुई, मतलब इन दो के बीच में रेंज निकालना हो या रेंज में दिया हो, तो सीधी सी बात है वो रहेगा आपका फ्रांसिस टर्बाइन, ठीक है। पहली चीज़। अभी जो पेल्टन व्हील है वो किधर यूज़ होता है, तो पेल्टन व्हील जो है वो हाई हेड के लिए यूज़ होता है, मतलब 450 मीटर जो है अगर आपका हेड दिया है या उससे ऊपर जो है निकालना है तो पेल्टन व्हील यूज़ होता है। कपलान टर्बाइन जो है वो आपका लो हेड में यूज़ होता है, पर जो आरपीएम जो स्पेसिफिक स्पीड जो है वो इसका 300 से ज़्यादा रहता है, ठीक है। तो ये सारे वैल्यूज़ आपको पता होना चाहिए। ये फ्रांसिस टर्बाइन है और फ्रांसिस टर्बाइन में ये ब्लेड्स होते हैं। फ्रांसिस टर्बाइन से एक क्वेश्चन और आता है कि नंबर ऑफ ब्लेड्स कितने रहते हैं इसमें, सिक्सटीन टू ट्वेंटी फोर इसमें ब्लेड्स लगे रहते हैं, ठीक है। वहीं कपलान टर्बाइन में ये सिर्फ फोर टू सिक्स रहता है। अगले क्वेश्चन में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर टेन है कि the cavitation in a hydraulic machine is mainly due to, यानी कि अगर ये hydraulic Machine है या कोई हाइड्रोलिक सिस्टम है, इसमें कैविटेशन है तो वो उस किसकी वजह से, due to low velocity, high velocity, low pressure या हाई प्रेशर। तो कैविटेशन होता क्यों है, सबसे पहले तो हम ये समझेंगे। क्या होता है कि जैसे मान लीजिए यहाँ पे पानी को सक्शन कर रहे हैं, ठीक है, ये पंप है, यहाँ से पानी अंदर आ रहा है, तो क्या होता है कभी कभी सक्शन के साथ में एयर बबल्स भी साथ में आ जाता है, मतलब एयर्स के छोटे छोटे पार्टिकल्स, वो जब अंदर आकर के पानी पंप के अंदर के यहाँ सिस्टम के अंदर पहुँच जाते हैं तो यहाँ पे ये साउंड क्रिएट कर देते हैं, क्योंकि एक वैक्यूम क्रिएट हो जाता है, इस वजह से यहाँ पे ये बबल्स जो है बाहर की तरफ निकलने को कोशिश करते हैं, जिससे कैविटेशन होता है, ठीक है, इसी को ही कैविटेशन बोलते हैं, ठीक है।
तो कैविटेशन जो है वो किसकी वजह से होता है, तो वो होता है आपका लो प्रेशर की वजह से। लो प्रेशर क्यों होगा, क्योंकि जब जब कभी भी वैक्यूम जनरेट होगा तो वो वैक्यूम तभी जनरेट होगा जब प्रेशर जो है वो लो रहेगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 11 है कि in a centrifugal pump the regulating valve is provided on the casing, delivery pipe, suction pipe या इम्पेलर। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एसएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्यों क्यों क्वेश्चन इस तरह के क्वेश्चन एसएससी काफ़ी बार रिपीट कर चुका है। क्या बोल रहा है कि सेंट्रीफ्यूगल पंप में रेगुलेटिंग वॉल्व कहाँ पे लगाया जाता है, तो ये इसका सक्शन साइड है, ठीक है। अगर डायग्राम को देखेंगे तो ये सक्शन साइड है और ये डिलीवरी साइड है, और जो आपका रेगुलेटिंग वॉल्व जो है वो यहाँ पे लगा रहता है। मतलब क्या है ये कि डिलीवरी साइड में लगा है। तो option number B is a correct answer. अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 12 है कि the cavitation in hydraulic machine cause noise and vibration of various parts, या reduce the discharge of a turbine, या cause sudden drop in power output and efficiency, या ऑल ऑफ दिस। तो मैं आपको कैविटेशन से पहले समझा चुका हूँ तो मैं उसको डिटेल में नहीं जाऊँगा, पर कैविटेशन से क्या क्या होता है मैंने पहले बताया था। जब एयर बबल्स अंदर की तरफ आते हैं तो वो बाहर जाने की कोशिश करते हैं, जिससे साउंड क्रिएट होता है या वाइब्रेशन होता है, तो कॉज नॉइज एंड वाइब्रेशन बिल्कुल सही है। जैसे ही ये नॉइज एंड वाइब्रेशन आएगा, जब एयर बबल्स आएगा, अगर पानी की जगह में एयर आएगा तो डिस्चार्ज जो है वो कम हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है, डिक्रीज होगा। तो क्या होगा, cause sudden drop in power, तो बिल्कुल जब जब आपका डिस्चार्ज कम होगा तो पावर आउटपुट भी कम हो जाएगा, ठीक है। तो ऑल ऑफ दिस यानी कि option number D is a correct answer. अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 13 है कि if the net positive suction head NPSH requirement for the pump is not satisfied then no flow will take place, cavitation will be form, या एफिशिएंसी will be low, या excessive power will be consume. तो इस केस में क्या है कि नेट पॉजिटिव सक्शन हेड के केस में क्या होता है, अगर पंप सेटिस्फाइड नहीं है तो उसका मतलब क्या है कि वहाँ पे कैविटेशन बहुत ज़्यादा है, ठीक है, इस वजह से पंप सेटिस्फाइड नहीं है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 है। ये क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रीज़न क्या है मैं आपको बताता हूँ, क्वेश्चन आप पढ़ेंगे तो समझ जाएंगे कि which of the following pump is successfully use for lifting water to turbines. अगर यहाँ पे टरबाइन बोले या बॉयलर बोले, ठीक है, या आपका हाइड्रोलिक कुछ और यूनिट बता दे, तो सीधी सी बात है सब क्वेश्चन का आंसर एक ही रहेगा, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन को समझते हैं कि ऐसा कौन सा पंप है जो कि टरबाइन के लिए यूज़ करते हैं। तो क्वेश्चन ये है, centrifugal pump, reciprocating pump, jet pump या एयर लिफ्ट पंप। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा आपका जेट पंप, ठीक है। तो जेट पंप कैसा दिखता है, तो जेट पंप जो है, जेट पंप का डिज़ाइन कुछ इस तरह रहता है, ठीक है। ये इसका सक्शन हेड है और ये इसका केसिंग है और ये इसका मोटर है, ठीक है। तो जेट पंप हो गया। यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट है option number D, air lift pump. तो एयर लिफ्ट पंप कहाँ पे यूज़ होता है, तो डीप वेल यानी कि गहरा कुआं जो होता है ना, आपने गांव में कभी देखा होगा कुआं, गहरा कुआं, तो कुएं के अंदर से जब पानी निकालने के लिए जो पंप यूज़ होता है वो आपका एयर लिफ्ट पंप ही यूज़ होता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 है कि which of the following is not a reaction turbine, यानी कि इन चारों में से कौन सा जो है रिएक्शन टर्बाइन नहीं है, not a reaction turbine. Fernald turbine, John Well turbine, Thompson turbine या पेल्टन व्हील। तो मुझे लगता है काफ़ी ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है, क्योंकि पेल्टन व्हील जो है जिसका हेड जो है 450 मीटर रहता है, वो जो है एक इम्पल्स टर्बाइन है, ठीक है। पेल्टन व्हील कैसा दिखता है चलिए आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये हमारा पेल्टन व्हील है, ठीक है। ये इसका बकेट्स है, ये इसका केसिंग है, ताकि केसिंग क्यों लगाते हैं, ताकि पानी बाहर की तरफ ना जाए। ये आपका टेल रेस है, ये आपका नोज़ल है, और जब नोज़ल के थ्रू जब पानी यहाँ पे बकेट पे मारते हैं तो ये आपका इम्पेलर घूमता है, ठीक है। तो जैसे जैसे ये बकेट घूमता है वैसे वैसे मैकेनिकल एनर्जी कन्वर्ट होता है। क्वेश्चन नंबर 16 है कि the width of the bucket for a Pelton wheel is generally, width मतलब जो आपका बकेट का, ये जो बकेट देख रहे हैं ना, इसमें इस बकेट का जो विड्थ है कुछ इस तरह बकेट रहता है ना, तो यहाँ से लेके यहाँ तक इसका विड्थ है वो कितना होता है डायमीटर ऑफ the jet से, डबल, 3 टाइम्स, 4 टाइम्स या 5 टाइम्स। तो वो होता है आपका 5 टाइम्स, यानी कि 5 गुना होता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 है कि for 450 metre head of water Pelton wheel, Kaplan turbine, Francis turbine, none of this shall be use. तो ये मैं बहुत बार बता चुका हूँ, मतलब पेल्टन व्हील यूज़ करेंगे जब 450 मीटर हेड से ज़्यादा रहेगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 है कि the speed ratio in case of Francis turbine varies from 0.15 to 0.3, 0.4 to 0.5, 0.6 to 0.9 या 1 टू 1.5। तो जो स्पीड रेशियो होता है वो होता है आपका 0.6 टू 0.9, ठीक है। तो option number C is the correct answer. अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि the value of bulk modulus, यानी कि bulk modulus of a fluid is required to determine Reynold number, Froude number, Mach number या यूलर नंबर। किसी भी कोई भी नंबर, एक क्वेश्चन तो फ्लूइड मैकेनिक्स से नंबर से ज़रूर आएगा। अगर फ्लूइड मैकेनिक्स से क्वेश्चन NMDC में आएगा तो नंबर से ज़रूर आएगा। अभी यहाँ पे बल्क मॉडुलस की बात कर रहा है, तो बल्क मॉडुलस के केस में किसका होगा, तो ये होगा आपका मैक नंबर। तो option number C is a correct answer. अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 है कि in one dimensional flow the flow is steady and uniform, take place in straight line, take place in curve या take place in one direction. तो जो वन डायमेंशनल फ्लो जो होता है वो क्या होता है, वो स्ट्रेट लाइन में होता है, ठीक है। स्ट्रेट लाइन कैसा होता है, ये देखिए स्ट्रेट लाइन है, ये स्ट्रेट लाइन है, तो option number B is a correct answer, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 है कि the kinematic viscosity is the ratio of absolute viscosity to the density of liquid या ratio of density of liquid to the absolute viscosity या product of absolute viscosity and density of liquid या product of absolute viscosity and mass of the liquid. पहली चीज़ तो बेसिक आपको ये पता होना चाहिए कि रेशियो और प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है। रेशियो का मतलब होता है भाग, या जिसको हम डिवीजन बोलते हैं हिंदी में, इंग्लिश में, ठीक है। और प्रोडक्ट का मतलब होता है इनटू, ठीक है। तो जो आपका काइनेमेटिक विस्कोसिटी होता है वो होता है ratio of absolute viscosity to the density of the liquid, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 है कि the dynamic viscosity of gases, ठीक है, गैसेस की जो डायनेमिक विस्कोसिटी है अगर उस टेम्परेचर को बढ़ा देंगे तो क्या होगा, अनअफेक्टेड रहेगा, इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा। तो डायनेमिक विस्कोसिटी ऑफ गैसेस जो है जैसे जैसे टेम्परेचर को बढ़ाएंगे वो बढ़ जाएगा, ठीक है। तो option number B is a correct answer. अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 है कि a flow in which the quantity of flow Quantity of liquid flowing per second is constant, अगर जो लिक्विड की जो क्वांटिटी है वो कांस्टेंट है, ठीक है, तो उस केस में क्या रहेगा, ये स्टेडी, स्ट्रीमलाइन, टर्बुलेंट या अनस्टेडी। तो ये डेफिनेशन किसकी है, ये है आपका स्टेडी फ्लो की। तो option number A is a correct answer. अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 24 है कि the coefficient of venturi flume generally lie between 0.3 to 0.45, 0.5 to 0.75, 0.75 to 0.95 या 0.95 टू 1.0। तो कोफिशिएंट ऑफ वेंचुरी फ्लूम जो होता है, यानी कि सीवी की जो वैल्यू होती है वो होता है आपका 0.95 टू 1.0। तो option number D is a correct answer. Question number 25 पे आते हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी ज़्यादा सिंपल भी है कि venturi meter is use to measure the velocity of a flowing liquid, या measure the pressure of a flowing liquid, या measure the discharge of a liquid flowing in a pipe, या measure the pressure difference of liquid flowing between two points in a pipeline. ठीक है, अभी चारों ऑप्शन को डिटेल में समझते हैं। क्या है कि मेजर द वेलोसिटी, अगर वेलोसिटी मेजर करना है किसी पॉइंट पे तो उसके लिए क्या यूज़ करते हैं, हम करते हैं पिटॉट ट्यूब। ठीक है, मेजर द प्रेशर करते हैं, अगर प्रेशर मेजर करना है तो क्या है उसके लिए मैनोमीटर है। ठीक है, प्रेशर मेजर किससे करते हैं, मैनोमीटर से। अभी डिस्चार्ज की बात कर रहा है तो डिस्चार्ज के लिए जो है आपका वेंचुरीमीटर है। ठीक है, और डिफरेंस की बात कर रहा है तो उसके लिए डिफरेंशियल मैनोमीटर है। ठीक है, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है कि a flow is called supersonic. अगर किसी फ्लो को सुपरसोनिक कब बोलेंगे, जब velocity of a flow is very high, the discharge is difficult to measure, या Mach number is between 1 and 6, या नन ऑफ this. तो सुपरसोनिक पहले चारों सोनिक होता है, चार तरह का सोनिक होता है, एक सबसोनिक, एक सोनिक, एक सुपरसोनिक और एक हाइपरसोनिक। तो जो सबसोनिक होता है वो आपका 1 से कम होता है, सोनिक जो होता है वो इक्वल टू 1 होता है उसमें जो आपका मैक नंबर, और सुपरसोनिक में 1 टू 6 होता है और हाइपरसोनिक में 6 से ज़्यादा होता है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 है कि the force present in a moving liquid, यानी कि बहते हुए लिक्विड में कौन कौन सा फोर्स प्रेजेंट होता है। इनर्शिया फोर्स यानी कि जड़त्व बिल्कुल होता है, विस्कस फोर्स ये भी होता है, ग्रेविटी फोर्स जी हाँ ये भी होता है। टोटल मूविंग लिक्विड में छः तरह का फोर्स लगता है। ठीक है, तो ये तीन हो गया, रिमेनिंग तीन कौन कौन सा है वो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर डी है। ठीक है, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 है कि the most efficient section of a channel, यानी कि चैनल का सबसे मोस्ट इफिशिएंट सेक्शन कौन सा कहलाता है, ट्रायंगुलर, रेक्टेंगुलर, स्क्वायर या ट्रेपेजॉइडल। तो जो मोस्ट इफिशिएंट सेक्शन है वो है आपका ट्रेपेजॉइडल। ये ट्रेपेजॉइडल का शेप है, कुछ इस तरह का ट्रेपेजॉइडल होता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 है कि the ratio of the inertia force to the elastic force. मैंने आपको पहले ही बोला था कि नंबर से एक क्वेश्चन ज़रूर इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आएगा। ठीक है, तो पहले चलिए चारों नंबर को ध्यान से देखते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर पहले देखते हैं कि inertia force to elastic force, ratio मतलब भाग करना है। ठीक है, ऊपर क्या है आपका इनर्शिया, हमें हर के हर के केस में इनर्शिया ऊपर रहेगा। नीचे इलास्टिक है मतलब क्या है, ये मैक नंबर है। रेनॉल्ड नंबर कब रहेगा, जब नीचे विस्कस रहेगा तो रेनॉल्ड रहेगा। फ्राउड कब रहेगा, जब नीचे ग्रेविटी रहेगा तो फ्राउड रहेगा। वेबर कब रहेगा, जब नीचे Surface Tension रहेगा तो आपका वेबर रहेगा, ठीक है। वहीं पे यूलर आता है जहाँ पे प्रेशर रहता है नीचे, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी और हमारे वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर मैं आपको बताऊंगा कि फ्लूइड हैविंग नो विस्कोसिटी, यानी कि ऐसा फ्लूइड जिसके अंदर में कोई विस्कोसिटी नहीं होता है, तो उस फ्लूइड को क्या बोलते हैं, real fluid, ideal fluid, Newtonian fluid या नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड। तो fluid having no viscosity is known as ideal fluid, यानी कि अगर विस्कोसिटी ही नहीं है किसी फ्लूइड में तो वो आइडियल ही है, क्योंकि रियल फ्लूइड में जो है वो हमेशा कुछ ना कुछ विस्कोसिटी रहता है, ठीक है। अभी फ्लूइड से रिलेटेड एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि जो वाटर है, ठीक है, वाटर या जिसको हम पानी, पीने का पानी है या जिसको हम एच टू ओ बोलते हैं, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि water is a real fluid, ideal fluid, Newtonian fluid या नॉन न्यूटोनियन फ्लूइड। तो आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि वाटर के केस में जब भी पूछेगा तो water is a Newtonian fluid, ठीक है। आप रियल फ्लूइड मार के नहीं आएंगे ताकि क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए आपका। लास्ट क्वेश्चन है Q4U, यानी कि क्वेश्चन फॉर you. इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको मुझे नीचे कमेंट करके बताना है, ठीक है। क्वेश्चन क्या है कि the force per unit length is the unit of surface tension, compressibility, capillarity या विस्कोसिटी। तो ये चार ऑप्शन है। राइट आंसर मुझे नीचे कमेंट करके बताइए। अगर आप NMDC का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए। काफ़ी मेहनत करके मैं आपके लिए वीडियोस बना के लेके आता हूँ ताकि आपको हेल्प हो जाए, ठीक है। ये आंसर की है। अगर आपको फ्यूचर में प्रिपरेशन करना है हमारे पीडीएफ के साथ में तो आपको ये काफ़ी ज़्यादा पीडीएफ के साथ रिवीजन।